दोस्तों RBI की तरफ से एक बहुत बड़ी शॉकिंग नोटिफिकेशन आई है, जिसमें साफ तौर पे ये बताया गया है कि जो बजाज फिनसर्व का emi card था उसे बैन कर दिया गया है एंड अभी आप बजाज फिनसर्व के emi card के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, बजाज फिनसर्व जो कि फाइनेंस सेक्टर की एक बहुत बड़ी कंपनी है, इसका एक प्रोडक्ट है bajaj finserv insta EMI credit card. ये emi card बहुत सारे लोग बनवाते थे क्योंकि जिनका क्रेडिट कार्ड अप्रूव नहीं होता था उनको आसानी से ये bajaj emi card मिल जाता था पचास साठ हज़ार रुपये के लिमिट के साथ। एंड इस कार्ड का यूज़ करके फ्लिपकार्ट एंड अमेजन जैसे और भी बहुत सारे पॉपुलर ब्रांड्स के साथ लोग जो है ईएमआई पे शॉपिंग कर पाते थे। लेकिन हाल ही में RBI के द्वारा एक सैड नोटिफिकेशन जारी की गई है, जिस नोटिफिकेशन में साफ तौर पे बजाज फिनसर्व के दो प्रोडक्ट्स bajaj emi card और बजाज के पर्सनल लोन को तत्काल रूप से बैन कर दिया गया है। अब ये दोनों ही प्रोडक्ट्स यानी बजाज के emi card को बैन क्यों किया गया है एंड ये बैन कब तक हटेगा एंड जिन लोगों ने पहले से बजाज फिनसर्व का emi card बनवा रखा है क्या वो अपने कार्ड को अभी यूज कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, हर एक क्वेश्चन का आंसर इस video में हम आपको देंगे, तो video में अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले तो डिस्प्ले पे आप वो नोटिफिकेशन देख सकते हैं जो कि RBI के द्वारा जारी किया गया है। यहाँ पर साफ तौर पे लिखा हुआ है कि बजाज फिनसर्व के emi card को एंड पर्सनल लोन को तत्काल रूप से बैन किया जा रहा है। अब ये बैन क्यों लगाया गया है, चलिए इसके बारे में समझते हैं। इंडिया में जितने सारे फाइनेंशियल कंपनीज हैं उन्हें RBI के द्वारा बनाए गए रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने पड़ते हैं ताकि यूजर्स के साथ किसी भी तरीके का स्कैम ना हो या फिर फ्रॉड ना हो। ऐसे में बजाज फिनसर्व कंपनी जो emi card provide करती है उससे जो लोग शॉपिंग करते हैं वो एक तरह से लोन होता है एंड पर्सनल लोन जो प्रोवाइड करती है इसे देते समय जो है लोगों को वो के एफ एस यानी की फैक्टर स्टेटमेंट नहीं देता है, जिस कारण से RBI ने यहाँ पर बैन लगाया है। अब ये की फैक्टर स्टेटमेंट क्या होता है, जब भी कोई कंपनी किसी को लोन देती है तो लोन देने से पहले उसे लोन लेने वाले को की फैक्टर स्टेटमेंट देना होता है, जिसके अंदर लोन के रिगार्डिंग कंप्लीट इंफॉर्मेशन दिया होता है, लोन को रिकवरी कैसे करना है, लोन का इंटरेस्ट रेट क्या होगा, complete E to Z information दिया होता है। लेकिन RBI के मुताबिक bajaj finserv company bajaj EMI card से शॉपिंग करने वाले को एंड बजाज पर्सनल लोन लेने वाले को ये की फैक्टर स्टेटमेंट यानी के एफ एस नहीं देती थी, जिस कारण से तत्काल रूप से यहाँ पर bajaj EMI card and personal loan पे बैन लगा दिया गया है। अब मेरे हिसाब से ये बैन बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगा, क्योंकि इससे पहले भी RBI ने बहुत सारे कंपनीज पे बैन लगाया भी है एंड कुछ दिनों के अंदर हटा भी दिया है। ऐसे में बजाज वाले भी इस प्रॉब्लम को बहुत जल्द समझ जाएंगे एंड इसे सॉर्ट आउट भी कर लेंगे एंड जल्द से जल्द ये बैन हट जाएगा। अभी दोस्तों आपके दिमाग में एक क्वेश्चन बार बार आ रहा होगा कि क्या जिन्होंने पहले से bajaj EMI card बनवा रखा है वो अपने कार्ड को फिलहाल या फिर फ्यूचर में यूज़ कर पाएंगे या फिर नहीं। तो दोस्तों इससे रिलेटेड किसी भी तरीके का क्लियरिफिकेशन नहीं दिया गया है और कहीं भी नोटिस में ये नहीं लिखा हुआ है कि आप अपने bajaj emi card को यूज़ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर ऐसा कोई भी बात होता तो नोटिफिकेशन के अंदर जरूर ही इंक्लूड किया होता। सो एट the end मैंने आपको RBI के इस स्ट्रिक्ट एक्शन के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दिया है। अगर आपको ये video एंड अपडेट अच्छा लगा हो तो video को लाइक शेयर इस पर कमेंट कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।